सॉरी कुछ दिनों से लेक्चर नहीं आ पा रहा, कुछ बेसिक रीजंस हैं, कुछ इलनेस और कुछ वर्क्स। तो बहुत जल्दी रेगुलर लेक्चर भी आपका स्टार्ट हो जाएगा, बट क्योंकि रेगुलर लेक्चर नहीं है तो मैं छोटे लेक्चर आपको दे रहा हूँ। देखिए, एग्जाम के लिए करंट अफेयर्स बहुत ज़रूरी है, तो कुछ टॉपिक्स जो करंट अफेयर्स में बहुत नीडी हैं, जिन टॉपिक से प्री और मेंस में क्वेश्चन आ सकता है, मैं उससे रिलेटेड आपके लिए पाँच से सात मिनट का डेली एक वीडियो बना के अपलोड कर रहा हूँ, जिसमें एमसीक्यू क्वेश्चन प्लस मेंस का भी क्वेश्चन उस टॉपिक से रिलेटेड है। तो ये daily news analysis daily current feed के नाम से आपका आया करेगा बेटा, इसे आप देख लिया करिए, बहुत कुछ आपको इसमें मिलेगा। आज के न्यूज़ में हम एक चीज़ लेके चल रहे हैं, EAT RIGHT INDIA एक कैंपेन गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था, उसके बारे में बात करेंगे। सही भोजन बेहतर जीवन इसका टैगलाइन थी जो नीचे लिखी हुई थी। EAT RIGHT INDIA अगर आप हिंदू में पढ़ेंगे तो लास्ट ईयर सितंबर में आई थी, मतलब इसी टाइम पे, क्योंकि एग्ज़ाम हमारा अब होने वाला है तो लास्ट ईयर से भी अभी तक चीज़ें पूछी जाएंगी। जिन्होंने अभी हिंदू स्टार्ट किया उन्हें इसके बारे में नहीं पता होगा, जो पहले से पढ़ रहे हैं उन्हें पता होगा। पहली चीज़ जो बेटा इसके बारे में आपको याद रखनी है और समझनी है, उसको यहीं पे मार्क कर लीजिए ताकि आप एग्जाम के टाइम पे कंफ्यूज ना हो। जो आपका EAT RIGHT INDIA movement है वो जो स्टार्ट हुआ है, उन्होंने फ्लैगशिप जो है उसको ध्यान रखिएगा, गवर्नमेंट इंडिया फ्लैगशिप है। पोषण अभियान, एनीमिया मुक्त भारत, आयुष्मान भारत योजना, स्वच्छ भारत मिशन, चार को मिला के चली है, तो ये फ्लैगशिप इसके अंडर आ रहा है। तो ये सारे इसमें जुड़े हुए हैं। तो वाई ईट इंडिया है, जाहिर सी बात है, food safety and standard authority of India ने इसे लॉन्च किया है, पहली चीज़ ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ये बेटा इसलिए है कि इसमें सॉल्ट, शुगर, ऑयल, सॉल्ट हो गया, शुगर हो गया, और जो ऑयल कंज्यूम करते हैं उसको थर्टी परसेंट तक कम करें हम, ठीक है, नीचे लाएं। इससे क्या होगा कि इंगेज करें जो और इनेबल करें सिटीज़न को ताकि वो अपनी हेल्थ को इम्प्रूव करें। देखिए जो हम फूड खाते हैं, भले हम सॉल्ट ज़्यादा लें या हम शुगर ज़्यादा लें या हम फैट ज़्यादा लें, तो बेटा हमें इलनेस लगती हैं, हार्ट की डिजीज़ होती हैं, ट्रांसफैट बढ़ता है तो हमारी ओबेसिटी बढ़ती है, तो और बहुत सारी हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ होते हैं। तो इसको इम्प्रूव करने के लिए हेल्दी फूड के लिए बात की गई है कि हेल्दी फूड कैसे होगा। मेजर्स ऑफ प्लेसेस क्या हैं, food safety and standard authority of India जो है रोबस्ट रेगुलेटरी मेजर्स हैं, थ्री मेजर पिलर्स हैं, ये एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। Eat safe, eat healthy and eat sustainably, तो ये तीन प्रोग्राम पॉइंट हैं, इन्हें भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। देखिए फूड खाना बहुत इंपॉर्टेंट है, पर ठीक से खाना ज़रूरी है। ये प्रिस्क्राइब कर रहा है लिमिट टोटल पोरल कंपाउंड्स की 25% इन कुकिंग ऑयल, ताकि कोई हार्मफुल इफेक्ट ना हो कुकिंग ऑयल का हमारे ऊपर। तो याद रखना टोटल पोलर कंपाउंड कितने, टीपीसी कितना होना चाहिए, 25% तक, बस इससे ऊपर नहीं।
अब देखिए अगला सिग्निफिकेंट कैंपेन क्यों है? कंट्री को हमें बर्डन कम करना है, जैसे डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, हार्ट डिजीज़ है, ये सारी चीज़ें जो हैं ये जो वर्ल्ड वाइड फैलती हैं, हमारी कंट्री में भी बहुत ज़्यादा हैं। डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, हार्ट डिजीज़, ये सब जो हैं विटामिन और मिनरल्स की प्रॉब्लम से और फूड बॉर्न इलनेस के चक्कर में ये सारी चीज़ें होती हैं। तो कई सारी चीज़ें हैं जो हम करते हैं, डेफिशिएंसीज विटामिन्स की हमारे यहाँ बहुत है, मिनरल्स की बहुत है, और कई सारी फूड बॉर्न इलनेस होती हैं। देखिए डायबिटीज़, अगर आप अच्छा खाना खाएँ, हेल्दी रहें, हाइपरटेंशन और हार्ट डिजीज़ उनको नहीं होती जो हेल्दी खाना खाते हैं। ईट राइट मूवमेंट में crucial preventive health care measures लिए गए हैं, सोसाइटल और बिहेवियर चेंज लाने की कोशिश की गई, रेगुलेटरी मेजर्स लिए गए हैं, कंबाइन किया गया है सॉफ्ट इंटरवेंशन के साथ ताकि अवेयरनेस आए और फूड बिल्डिंग जो है, फूड बिजनेस वो बढ़े और इसमें सिटीज़न भी जो है वो भी जुड़े और हेल्थ सही रहे। ऐसा मूवमेंट क्यों चाहिए? हमारी स्टडीज़ होती हैं, कहती हैं कि हर साल साठ हज़ार से ऊपर लोग कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ से मर जाते हैं, जिसका कारण है ट्रांसफ़ैट खाना। और ट्रांसफ़ैट जो है ह्यूमन हेल्थ के लिए बहुत ख़तरनाक है और इसके लिए अवेयरनेस देना ज़रूरी है। कहा जाता है फूड में जो ये है, इसका ट्रांसफ़ैट जो हम यूज़ करते हैं इसको ख़त्म करना है दो हज़ार बाईस तक। डब्ल्यू एच ओ इस बारे में बात करता है। ट्रांसफ़ैट क्या होता है बेटा? ट्रांसफ़ैट जो होता है एक फ़ैट होता है जो हेल्दी होता है इसके लिए। जो ट्रांसफ़ैट होता है बेटा वो इंडस्ट्रियल प्रोसेस के थ्रू बनता है। इसमें हाइड्रोजन को डाला जाता है लिक्विड वेजिटेबल ऑयल को सॉलिड बनाने के लिए। तो जब ये बन जाता है तो इनएक्सपेंसिव है, लॉन्ग लास्टिंग होता है, फूड को डिज़ायरेबल टेस्ट और टेक्सचर देता है और ह्यूमन साइड इफेक्ट देता है, वेल नोन है जो इसमें होते हैं। ये सबसे ज़्यादा यूज़ होता है कहाँ? हाइड्रोजनेट वेजिटेबल फैट ऑयल्स है, वनस्पति है, मार्जा मार्गेराइन है और बेकरी शॉर्टिंग्स हैं, ये सब जो होता है इसमें यूज़ होता है। इवन जो बेक्ड और फ्राइड फूड्स खाते हैं उसमें भी ये यूज़ होता है। तो इस ट्रांसफ़ैट से हमें ज़रूर बचना है, इससे हमारी हेल्थ हेल्दी रहेगी और हम हेल्दी रहेंगे। तो ये आपका ईट हेल्दी के मिशन के बारे में था। इससे क्वेश्चन एग्जाम में आपके दो पूछे जा सकते हैं। EAT Right movement is aligned with the government flagship public health programme, which of the following is not included. अब देखिए इन्होंने चार दिए, मैंने आपको शुरुआत में जब इस लेक्चर को स्टार्ट किया तो आपको बताया था कौन-कौन से मिशन इसमें जुड़े हैं। तो पोषण अभियान था, एनीमिया मुक्त भारत था, आयुष्मान भारत था, स्वच्छ भारत अभियान था। तो वन टू थ्री फोर सारे आएंगे। आ, ये थोड़ा गलती हो गई, ये ए बी सी डी होगा, ठीक है, ये भी ए बी सी डी होगा, ये थोड़ा टाइपिंग एरर है तो इसे आप चेक कर लीजिएगा। तो इसका ऑप्शन डी होगा। वैसे अगर इसमें आएंगे तो यहाँ पे भी अगर आप ध्यान देंगे तो स्टेटमेंट दिए गए हैं आपको वन टू थ्री फोर। मैं फिर से कहूँगा सॉरी, ये स्टेटमेंट जो है वन टू थ्री है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। ये थोड़ा ऑटो ले लिया उसने टाइपिंग एरर में, इसको मैं रेक्टिफाई कर दूंगा नेक्स्ट टाइम पे, ध्यान रखूँगा। तो देखिए इसमें क्या है, इस क्वेश्चन में आपके एक दो तीन स्टेटमेंट जो दिए हैं, पहला स्टेटमेंट दिया है trans fat are worst type of fats are known for the health risk, सही बात है, अभी हमने नीचे पढ़ा। Artificial trans fats are created in an industrial process that adds hydrogen to liquid vegetable oil.
To make them more solid, बिल्कुल सही है। Since is easy and use to use inexpensive, produce the large last a long time and give food a desirable taste texture. तो ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं, तो जाहिर सी बात है सी होगा। वन टू थ्री तीनों स्टेटमेंट सही इसमें आ रहे हैं, तो इसको आप यहीं से मार्क कर लीजिएगा। देखिए ऐसे दो क्वेश्चन एमसीक्यू में आ सकते हैं, मेंस में पूछा जा सकता है। India is a need of the movement of eat right to preventive health of all the backdrop of the increasing burden of non communicable disease. Non communicable disease वो होती हैं जो छूने से नहीं फैलती, जैसे आपका हार्ट अटैक है, डायबिटीज़ है, ये सारी नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज में आती हैं। और हाइपरटेंशन है, एनीमिया, इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। तो ये डिजीजेस फैलती हैं, अगर हम हेल्दी खाना खाएं तो हमारी काफ़ी बीमारियां ख़त्म होंगी। दो सौ वर्ड में इसको भी आपको लिखना है बेटा। तो ये पहला टॉपिक है जो आज हमने आपका स्टार्ट किया है। एमसीक्यू और मेंस के क्वेश्चन आपको दिए गए हैं इसमें। आप कोशिश करिए इनको करिए, लिखिए, ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। आज का लेक्चर बेटा इतना ही, होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। और भी लेक्चर आपके मैं दिन भर में चार पाँच अपलोड करता रहूँगा स्लोली। थोड़े काम मेरे फंसे हैं वो निपट जाएँ, उसके बाद मैं इसे कर पाऊँगा। हेल्थ इश्यूज़ कुछ चल रहे हैं उनको भी ख़त्म करना ज़रूरी है। लेक्चर कुछ दिन ना देने के लिए एक्सट्रीमली सॉरी। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। कोई भी इशू है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसे इंप्रूव करेंगे। God bless you all, take care, bye bye, stay blessed.